हाय फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है आपका? फ्रेंड्स देखिए, फाइनली वो अनाउंसमेंट हो ही गया। मुझे पता है आप लोगों को बहुत बेसब्री से इंतज़ार था। ये देखिए, India young professional scheme visa. देखिए फ्रेंड्स, पहले मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ। मैंने, आपने देखा होगा मैंने थंबनेल पे लिखा है यूके लॉटरी वीज़ा। देखिए उसके पीछे एक रीज़न है। एक चीज़ याद रखिएगा फ्रेंड्स, आपको मैं ये ऑफिशियल पूरा बता रहा हूँ, आपने कहीं भी देखा है कि इसको लॉटरी वीज़ा लिखा हुआ है? नहीं। तो आप भी कहीं भी जाएंगे तो उसको लॉटरी वीज़ा मत बोलिएगा, क्योंकि इसकी ना जो वैल्यू है वो कम हो जाएगी। समझ लीजिए अगर भगवान ने चाहा आप इसमें सेलेक्ट हो जाए, और मैं चाहता भी हूँ आप सेलेक्ट हो जाए, लॉटरी वीज़ा मत बोलिएगा। देखिए मैंने थंबनेल पे इसलिए लिखा है ताकि आप लोगों को मैं बता सकूं कि लॉटरी वीज़ा को नहीं बोलना है। इसका इतना प्यारा सा नाम है, क्या है? India young professional scheme visa. देखिए सबसे पहले आते हैं अनाउंसमेंट पे। अनाउंसमेंट क्या है, ध्यान दीजिएगा। ये देखिए, the next ballot will open at two thirty P M Indian Standard Time on twentieth February two zero two four, मतलब बीस फरवरी दो हज़ार चौबीस को ढाई बजे बैलेट खुलेगा and it will close at two thirty P M Indian Standard Time on twenty two February two zero two four. तो मतलब देखिए ये अड़तालीस घंटे, मतलब फोर्टी एट आवर्स के लिए बैलेट ओपन होने वाला है। तो इस टाइम पे आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसमें बहुत सारे वीडियोस मैंने बनाए हैं, आपने देखे भी होंगे, तो बहुत ध्यान से करिएगा। मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप इसमें समझाऊंगा। देखिए, you can enter at any time while the ballot is open. The link to enter will be on this page. इस पेज पे कब आएगी लिंक? बीस फरवरी दो हज़ार चौबीस को ढाई बजे लिंक आ जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को ये पीडीएफ चाहिए होगा फ्रेंड, मेरे से आप ये पीडीएफ लेके पढ़ सकते हैं, फ्री में दे दूंगा, कोई चार्ज नहीं है इसका। अब देखिए ध्यान दीजिएगा friends, you can enter the ballot if you are an Indian citizen and you are eligible for the India Young Professional Scheme. Eligibility के लिए फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा क्या क्या एलिजिबिलिटी है, ठीक है, क्या क्या आपको प्रोवाइड करना है वो देखिए। आपको name, date of birth, passport detail, scan और photo of your passport, phone number, email address. The successful entries will be picked up at random. You will be sent the results by email within two weeks of the ballot closing. It's free to enter the ballot. You should only enter if you plan to apply for the visa, which costs two ninety-eight pounds. ये देखिए, मतलब आप रैंडमली अगर आप सेलेक्ट हो गए रैंडम रिजल्ट के बाद, उसके बाद ईमेल पे आपको आ जाएगा रिजल्ट। आप एक बार रिजल्ट में सेलेक्ट हो गए, उसके बाद आपको वीज़ा के लिए अप्लाई करना है, जिसका फ़ीस कितना है टू नाइन्टी एट। तो उसको आप एक तरह से देखिए, आप इसको एट्टी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, मैं बोलूँगा हंड्रेड से करिए, इंटू हंड्रेड करिए, क्योंकि वो आपके जो टैक्सेस वैक्सेस सब मिला के वी एफ एस का मिला के हो जाएगा। तो एक तरह से देखिए ये तीस हज़ार के आसपास आपको ये वीज़ा पड़ेगा। ठीक है, अब देखिए कितनी सीट्स है यार, ध्यान दीजिए, there are three thousand places, तीन हज़ार सीट है इसमें friends. Three thousand places available for the India young professional scheme visa in two thousand four. Most places will be made available in the February ballot. मतलब जो फेब्रवरी वाला बैलेट है, मतलब जो अभी खुल रहा है, मैक्सिमम जो सीट होंगी इसी में निकल जाएंगी, बाद के लिए वेट मत करिएगा। देखिए ये कौन बोल रहा है, गवर्नमेंट बोल रही है। गवर्नमेंट क्या बोल रही है कि भाई most places will be made available in the February ballot, the remaining places will be made in July. दो टाइम पे खुलेगा, फरवरी जुलाई, तो आप लोगों की कोशिश होनी चाहिए कि फरवरी में ही बाजी मार दीजिए, जुलाई के लिए वेट मत करिए। You can only submit one entry per person, any further attempts to enter will be not counted. ठीक है। If you are successful the ballot, you will be invited to apply for a visa. You will have ninety days from the date of the email. जब आपको ईमेल मिल जाती है उसके बाद नब्बे दिन के अंदर अंदर आप वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। वीज़ा फ़ीस आपको कैसे करनी है, इमिग्रेशन, ये देखिए यहाँ पे लिंक दी हुई है। Pay the visa application fee including the ये इमिग्रेशन आपको ये भरना है। If you are successful in the ballot but chose not to apply for the visa, you do not need to tell us. मतलब समझ लीजिए आप बैलेट में सक्सेसफुल हो गए, आपने सोचा मुझे अप्लाई नहीं करना है, तो आपको कहीं बताने की ज़रूरत नहीं। लेकिन फ्रेंड्स ऐसा मत करिएगा, क्योंकि देखिए आप अगर ऐसा करेंगे और आप वीज़ा के लिए अप्लाई नहीं करेंगे, आप किसी ऐसे बंदे की सीट खा जाएंगे जिसको यूके जाने की ज़रूरत होगी। ईमानदार बनिए फ्रेंड। देखिए अगर आप कोई भी चीज़ ईमानदारी से करेंगे ना, आप ही का अच्छा होगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा इस बैलेट में तभी इंटर करिए जब आपको ये तीन हज़ार सीट में से एक सीट लेनी है। अगर नहीं लेनी है, किसी दूसरे की सीट ख़राब मत करिए फ्रेंड्स, प्लीज़। देखिए अच्छा इंसान बनिए, मुझे पता है मैं लेक्चर दे रहा हूँ, ऐसा किसी दूसरे की सीट खाने के लिए मत करिएगा। अगर आपको रियली जाना है, I pray to God that you you should get selected and you will get selected. ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये हो गया आपका पहला इन्फॉर्मेशन। देखिए फ्रेंड बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं डॉक्यूमेंट आपके पास लेके आ रहा हूँ। ये देखिए youth mobility scheme, youth mobility scheme version twenty point zero का ये डॉक्यूमेंट है। अब देखिए इसको अगर आपको इसके बारे में पूरा जानना है तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है। ये एक तरह से कुंजी है, जो स्कूल टाइम में हमें कुंजी मिलती थी इस टाइप की, ये इसी यंग प्रोफेशनल स्कीम की कुंजी है। मैं आपको बताऊंगा। देखिए क्या लिखा है। The guidance tells you how to consider application from people who wish to come to the UK. This includes application for the Young Professional Scheme who will use the YMS form. देखा आपने, this includes applicants for the India Young Professional Scheme जो मैंने आपको अभी बताया। This route is for young people from participating country or territory who wish to. तो मतलब देखिए इसको अगर आप पढ़ते हैं फ्रेंड्स, यहाँ आप पढ़ेंगे तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन टकाटक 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 मिल जाएगी। ठीक है, लेकिन पढ़ना ज़रूरी है, ऐसा नहीं कि भाई जैसे मैं पेज पलट रहा हूँ तो आप भी पलटिए। देखिए फ्रेंड्स मैं इसलिए पलट रहा हूँ क्योंकि मेरे को पता है, मैं पढ़ चुका हूँ, लेकिन मैं वीडियो में अभी एक एक पेज अगर डिस्कस करूँगा तो टाइम टाइम फिक्स हो जाएगा। अब देखिए एज क्या होनी चाहिए, an applicant must be thirty और under the under the age of thirty on the date of application. ठीक है, समझ गए आप।
सबसे इम्पोर्टेंट फ्रेंड इसका है आपके अकाउंट में रोकड़ा होना चाहिए। रोकड़ा मतलब पैसा होना चाहिए, जिस भी भाषा में पैसे को जो बोलते हैं, पैसा आपका एक अच्छा खासा होना चाहिए। मैंने बहुत सारे वीडियोस में बताया है फ्रेंड्स, 2530 पाउंड्स के आसपास पिछले 30 महीने तक मेंटेन होना चाहिए। ये देखिए यहाँ पे क्या है, have funds of 2530 for a 28 day period and as specified. ठीक है, मतलब अपेंडिक्स फाइनेंस, मैं इस पर क्लिक करूँगा नहीं फ्रेंड्स, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। आप बस, बस ये समझिए 2530 पाउंड आपके अकाउंट में होना चाहिए। मतलब ये ढाई लाख के आसपास हो गया। अगर आप करेंगे, देखिए पच्चीस हज़ार करेंगे दस से तो पच्चीस हज़ार हो गया, और करेंगे तो ढाई लाख रुपया अट्ठाईस डे पीरियड में होना चाहिए। That means you need to have near about twenty two point two point five lakhs, two point five lakhs, two point five lakhs rupees for twenty eight day period, मतलब ढाई लाख रुपए आपके अकाउंट में होना चाहिए। ठीक है, अब देखिए इनविटेशन टू अप्लाई अरेंजमेंट है, इसको पढ़ लीजिएगा, ये दूसरी कंट्री के लिए इसको पढ़ते हैं। इसमें देखिए सब कुछ दिया हुआ है फ्रेंड्स, आप अगर इसको पढ़ेंगे ना सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ से आप बटोर सकते हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा इसको पढ़िए, देखिए कि ये कहाँ से क्या क्या मिलेगा आपको। ये देखिए आप देख सकते हैं length of grant, refugee entry clearance, सब कुछ इसमें दिया हुआ है। तो मेरे पास आइए फ्रेंड्स, अगर आपको ये बुकलेट लेनी है, मेरा पूरा गाइडेंस लेना है, ले सकते हैं, क्योंकि देखिए मेरा गाइडेंस जो होगा वो इसके सारे पेजेस को कवर करेगा। अगर आपको थोड़ा भी डाउट हो रहा है क्या करना है, मेरे पास आइए। जिन लोगों को आता है बल्ले बल्ले अप्लाई करिए, इनको नहीं आता है भाई बैठा है, भाई से कमेंट्स में पूछिए। लाइव सेशन में आइए फ्रेंड्स, लाइव सेशन में मैं पक्का इसके एक दिन पहले लाइव आऊँगा, जो भी डाउट होंगे आप पूछ सकते हैं। प्लीज़ कोई भी डाउट अपने तक मत रखिए, वीडियो में ज़्यादा लंबा करना ही चाहता हूँ फ्रेंड्स। ठीक है, ये देखिए एक बुकलेट आपकी ये हो गई, और दूसरी बुकलेट जो मैंने आपको दिखाई थी ये, ये जो पीडीएफ है, ये तो आपका पीडीएफ ही है, जहाँ पे देखिए पूरा यहाँ पे इन्होंने डेट वेट सब इंटर किया हुआ था। Next balance will open at two thirty P M, forty eight hours friend. देखिए प्लीज़ इसको ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अगर आप सही से करेंगे तो आपकी बल्ले बल्ले हो सकती है। ट्वेंटियथ मतलब ट्यूसडे को खुलेगा और उसके बाद थर्सडे को ये बंद हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ट्यूसडे थर्सडे लाइफ के दो इंपॉर्टेंट दिन, ध्यान दीजिए। कोई डाउट है भाई से पूछिए, और अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है गाइडेंस लीजिए। Take care, God bless and अपना एजेंट खुद बनिए फ्रेंड्स।